लॉक्डाउन के चलते जल्दी खराब होने वाली फसलों की खेती से जुड़े किसानों को सबसे ज्यादा नुकसान उठाना पड़ रहा है इसमें दूद से लेकर सागसबजियां शामिल हैं इसे देखते हुए केंद्र सरकार ने राज्यों को Market Intervention Scheme MIS यानि की बाजार हस्तक शेप योजना को लागू करने के लिए कहा है इसके तहट जल्दी खराब होने वाली फसलों की खरीद की जाती है इसमें राज्य सरकार को जो नुकसान होगा उसका आधा हिस्सा केंद्र सरकार देगी पुर्वोत्तर राज्यों में ये हिस्सा 75 फीजदी होगा हाला कि ये योजना कब जमीन पर उतरेगी? कब किसानों को राहत मिल पाएगी? ये बड़ा सवाल है इन तमाम मुद्दों पर बाचित करते हैं हमारे साथ राश्ट्र किसान संगर समनवै समीती किसायोजक सरदार वीम सिंग जी जुड़ गए है नमस्कार अनिका जी जी आज राश्ट्र को प्रधान मंत्री ने संबोधित किया क्या उमीदे थी आपको खेती किसानी को लेकर किसानों को लेकर आप कहीं निराश हुए क्या प्रधिकृया अज मुजे बहुत कम्या लगे ऊंदेश के लिए करोना के लिए उंका जो संदेश के लिए पर जहां तक किसानों के लिए था, किसान आज करोना से लड़ाई लड़ते हुए बाहर जा रहा है कटाई करने के लिए, जैसे आपके डॉक्टर है, मेडिकल स्टाफ है, उसके लिए भी दो श्रप्त किसान के लिए बोलने चाहिए थे प्रधान मंत्री साबाशी देगा, पी करना चीए था, मुझे लगता है, खैए. किसान को कम करें, क्या लगता है कि इसमें मार्केट इंटर्वेंशन स्कीम को लागू करने से क्या फायदा होगा, और राज्यों की सरकारे इसे अब तक लागू क्यों नहीं कर पा रही हैं? यह संतुलन बनाना काम कौन करेगा? सरकार करेगी. एपी एमसी के माध्यम पे छोड़ दोगे, तो एपी एमसी नहां तक क्या किया है देश्का? आज आपको खुद, सरकार को खुद संतुलन बनाना पड़ेगा कि ब्लॉक के लेवल से, तैसील के लेवल से, उठाकर सब्जियां या फल और आपको लाना पड़ेगा वो भोगता के पास. यही तो चुनौती है याज, और चुनौती कहिती है, इसके उपर जो है, आदमी यह नहीं कह सकता कि एक तरफ किसान पिखता जाए, और कहीं ऐसा नहीं हो आगे के लिए, यह किसान सब्जी लगाना ही छोड़ दे, बोले सब्जी तो बेकार चीज है, तो लो अगर हमने जह चना लगाया, मक्का लगाया, धान लगाया, तो कम से पक्की फसल है, और गंदे से पक्की फसल की होती नहीं है, तो ऐसा नहों कि सब्जी वाले भी उसमें चल जाए, फिर सब्जी के लाले पढ़ जाएंगे. हम देख रहे कि जो बागवानी के किसान हैं, जो फसलें विदेशों में भेशते हैं, export market के लीए उनको भी भारी नुक्सान उठाना पर रहा है। क्या इन किसानों को हो रहे, नुक्सान का कोई आकलन है और इसके लिए क्या किया जा सकता है? जहां तक एक्सपोर्ट का सवाल उठता है लीजी हो, आम हो, सब्जिया हो, यह एक्सपोर्ट जो है, आज जब रुख्या है, जहास चलनी रहें, दिमांड है नहीं, यहां से आप भेज नहीं सकते, ट्रकों में लातके आप दिल्ली नहीं ला सकते, दिल्ली में कंटेनर्स में दालके आप आगे नहीं भेज सकते, तो क्या करना पड़ेगा? गौर्मन्न को इंटर्वीन करना पड़ेगा, स्टोरीज फिसील्टीज अपनी बढ़ानी पड़ेंगे, टेंपर रानी कोल स्टोरीज तो टेकोवर करना पड़ेगा, या उनको कराई पर लेना पड़ेगा, और किसान को बचाना पड़ेगा न Здесь सरकार के भनधारन वरे हैं इसे मैंने कह आज तो क्या रही है जो संशोधान कुछ disfrut केंद्री सरकार यह भी कह रहे है कि एपी-एंसी अक्ट में संशोधन किया जाए किसान अपनी जो उपज है उसे मंडी में लाने के बजाए सीधे फार्म टू डोर डिलिवरी हो क्या लगता है ये मॉडल इसको पर्खा जा सकता है क्या दिक्कते देख रहे हैं आप ये जो प्रशन है ना के सरकार कहती है FPO's के थूँ खरीद हो जाए डोर टू डोर बिक्री हो जाए काज़ों में बड़ा अच्छा लगता है कभी आपने इससे पहले समाल करके देखा जब नहीं देखा ये समय एक्सपेरिमेंट करने का नहीं है हमारे उत्तर प्रशे मुख्यमंतिर ने परसों बारा तारिक में एक साशन अजिश निकाला इसान भी बचे और चेश को भी फायदा हो वोगता को भी फायदा बहुत बहुत शुक्रिया विएम सिंग जी इन तमाम जानकारियों के लिए